आपको पढ़ा रहा हूं रिजिनी दोस्तों पिछली क्लासेज में अपने पढ़ा था क्यूब के बारे में दोस्तों आपने एच्छे से चैप्टर को गवर किया होगा और आने वाली उसकी लोगा सामना आपने किया हूँ दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आपको करना क्या है डीजिसर क्लासेज चैनल को सब्सक्राइब करना है और एप पर जो भी विद्यारति मेरे से पढ़ रहा है उन वन लिए तो दोस्तों यह तो थी पूरी सेलेवस या कोर्श सरिगाड़िन नौलेज मैंने आपको दे दी अपन क्या करते है किसी भी चैप्टर की जो सुरुबात करते हैं एक प्यारे से मॉटिवेशनल कोट के साथ करते हैं तो आग मोटिवेशनल कोट है वो मॉटिवेश प्रफटी छिडियों को खाना जदुव देती हैं मगर घुस्लों में नहीं देती हैं यानि कि चिडियां भी अपना खाना तलास करने के लिए गुस्लों से बाहर निकलती हैं तो ठीक उसी प्रकार अगर आपको कुछ हासिल करना है तो महनत करना पड़ेगा अपने खाने के ल नया चेप्टर शुरू करने वाले हैं वो रहेगा अपना कमूटिंग ओफिगर यानि कि आकरतिया गिलना किस प्रकार कोशन पूछी जाते हैं आकरतिया गिलने से हरे एक इकजाम में आपको एक नया कोशन जरूर देखने को मिलता है चाहे वो आपका त्रीबुस से हो चाहे चाहे आयथ से हो चाहे सरकल से हो चाहे क्यूब से हो कहीं प्रकार कोशन इंदय चेप्टर में फीछे जाते हैं तो दोस्तों आज का जो अध्याई रहने वाला है ं आकरतिया गिलना सभी नया टोपिक लगाएंगें आकरतिया गिलना आखरते गिंगा आज का जो टोपिक है आखरते गिंगा यानि कांटिंग ओफिगर इसे जो कोशन पूछि जाते हैं लगभग चारे पास तरीके सी कोशन इसमें पूछि जाते हैं त्रीबुच से आयद से वर्ग से वरत से और घंद से पास तरीके सी कोशन अपने पूछि जाते हैं तो सबसे पहले अपन करने वाले हैं, क्या गिनेंगे सबसे पहले दियेंगे फिगर में, सबसे पहले दियेंगे फिगर में, या आकरती में अपन गिनेंगे त्री बुज, तो फर्स्ट जो इसका टाइप रहने वाला है, वो रहने वाला है, त्री बुज, टाइप टमबर, फ जैसे की, for example, ये कोई तरीवूज है आपका, इसके अंदर आपको क्या करना है, एक फिगर, ये दूसरा फिगर है, और ये, तीसरा फिगर, इन तीनो फिगर के अंदर आपको क्या करना है, आकरितिया, आपको नमबर ओफ ट्राइगल पाइहला है, इसमें करने है, इसमें करने हैं, चलो पतावार रहते है, एक, दो, तीन, तीन हो गए इसके बाद एको और दो से मिलके चाहा दो और तीन से मिलके पांच्छ और तीनों से उसे तो कितने हो गए इसमें से थैदिको जो जो कें इसमें इसमें किनेंगें, इसमें कितनेें हैं heft, üç, four, five, six, seven, तीन से मिलीं uh eight, nine, ten इसमें कितने हैं? जान हैं, इसमें कितने हैं? ten इसमें कितने हैं, basic तरीके से दोष्त गिपने जाएगे आथे तो खोड़े एक परकार से करेंगे सबसे पहले आप क्या करेंगे इंका numbering कर देगे जितने आपका vertical column या vertical lines नजर आ रहिए उनको आप क्या करदेंगे numbering करदेंगे और numbering करने के बाग इन lines को आप क्या करदेंगे simply add करदेंगे क्या करदेंगे दोस्तो simple add करदेंगे देखेगा 1 plus 2 3 3 6 6 or 4 10 10 or 5 50 15 or 6 21 तो आपको इसके लिए ध्यान रखना पड़ेगा अगर दी गई आकरती में या दी गए त्रीबुज में संपूल त्रीबुज को एक वर्टिकल निकालते हैं पुछ नहीं करना जो आपने पार्ट किए है उन पार्ट को नम्मर डाले क्या करें दो simply egg क्या करना है उन्को looking round करना है इ 만들 जा सकते हैं यह है दोस्तों पहला तरीका जिससे इसमें त्रीबुज में कौन करना आपसे पूछा जा सकता है। अगला तरीका देखें कि किस प्रकार से कोशिन किया जाएगा। अगर संपूल त्रीबुज को एक वर्टिकल कोलम से डिवाइब किया जाए तो किस प्रकार से त्रीबुज आप निकाले हैं। आपने देखा इस प्रकार से आप त्रीबुज निकाल सकते हैं। आगे देखेगा। अगर दिये गए त्रीबुज को से त्रीबुज को से त्रीबुज निकाले जाएं। मुवी अगरे को देखने हैं। देखेगा अगला प्रस्ट। अग्ला प्रस्टों को यह तीन कोशिन है इसमें आपको करना क्या है ट्री पूंच? 1 2 3 aging और 4 इसमें किसमें Kate ने हैं 2 शारण इसमें देखेंगे पानbod 2345678 कि आपको इस प्रकार की कोशन को करने के लिए दोस्तों आपको करना कुछ निये क्या करना है उनकी सेतिज रखा है आपको count करना है यनि इनके base देखने आपको कि number of base कितने हैं दोस्तों यहां भी इक हें इसमें number of base कितने हैं, one base, two, three, four, जितने base होंगे, number of base, जितने होंगे, उतने ही क्या होंगे, कुल 3 होंगे, क्या होंगे, number of base, इसमें number of base कितने है, six, तो 3 होंगे, eight, तो पिछले वाले में अंतर क्या है, पिछले वाले में था, कि सीर सेंग सामनी वाली बुजा के उपर क्या डाला गया था, एक लंब डाला गया था, या सीर से सामनी वाली बुजा पर एक लाइन डाली जाए थी, लम नहीं बोलेंगी क्या बोलेंगी लाइन बोलेंगी सिर्ष से अगर सामने वाले बेस पर एक लाइन डाली जाए तब तो नमबर ओफ ट्राइंगल निकालने का तरीका अलग होता है क्या करना है खंडों को अंक देकर उनको जोड़ देते हैं इसके बाद अगर त्रीबुजों में नमबर ओफ होरिजेंटल लाइन में डिवाइट किया गया हो त्रीबुज को तो टोटल नमबर ओफ ट्राइंगल कैसे निकाले जाएंगे सब भी को क्या करना है अंक देना है और जितने बेस उतने ही पुल त्रीबुज अपने पास निक जाएगा अगर इनी त्रीबुजों के अंदर दोनों लाइन हो तो किस प्रकार से अपन प्रोटाइट आएंगे कैसे फाइंड ओप करेंगे इसको देखेगा जो पुल त्रीबुजों की संख्या जो निकाले जाएगी वो कैसे निकाली जाएगे यहां देखेगा यह एक त्रीबुज है इसमें बेश देख लिए और इसमें जो साज़े वाले सीट्स हैं में क्या डाल रहा हूं लाइन डाल रहा हूं इसमें आपको क्या करना है कुल त्रीबुजों की संख्या फैंड आउट करनी है क्या करना है इसमें कुल त्रीबुजों की संख्या काम क्या करेंगे, सबी वर्टिकल को क्या देंगे, लंबरिंगे देंगे, सबसे पहला काम इनको क्या करदो, क्या करदो, एड करदो, इतना आया 10, उसके बाद बेश देखो, बेश कितने हैं, एक, दो, तीर, और चार, कितने बेस हो दोस्तों? चार बेस हैं. तो कुल त्रीबुज निकालने के लिए, कुल त्रीबुज निकालने के लिए आप क्या करेंगे? जो आपका योग आया है, टेन, उसको क्या करतेंगे? नमरों बेस हैं, 10 x 4, तो कितने बेस निकल के आ जाएंगे? 40, तो इस वाले प्रशने का आणसर क्या होगा, दोस्तों? इस वाले प्रशने का जो आणसर होगा, वो होगा अफला 40, यानि कि इस दी गई आकरते के अंदर कितने बेस हैं, दोस्तों? किया है इसके बाद आगे चलीगा और किस टाइप से कोशन आपसे उछे जा सकते हों वो देखेगा किस टाइप से आपसे कोशन उछे जा रहे हैं कि अगर इसके अंदर आपको पुल तरी बुज़ो के संख्या निकाल नहीं हो कैसे निकाले हो एक दो टी चार्ट सबसे पहले इनको देकर जोड़ दो कितने हो गएं दस उसके बाद कितने बेस हैं ये दो बेस हैं इनका यह कितना आ रहा है दस सब्से पहले यहां देखिएं दस है दस के बाद एक और दो इनको क्या करेंगे आप मल्टीले करेंगे उनको क्या करेंगे, आप मल्टिप्लाइं करेंगे, एक और दो, एक पुरा ये हो गया, एक और दो से कितने, तीन, फिर एक और दो से कितने, तीन, तो दो बन गे देखेंगे, ये तीन, टोटल तो दस होएगे, उसके बाद ये पुरा ये, एक पुरा ये, एक पुरा ये, एक तो इस दी गई आकर्थी के अंदर, जो number of triangle होंगे, वो कितने होंगे, दस पर है से 10 plus 3 plus 3 कितने 16 होगे जो कितने होगे, सोला होगी दोस्ते कितनी होगी सोला होगी आगे चलेंगे और भी तरीका है कोशन पूछने का कि किस प्रकार से कोशन पूछा जाता है कुल त्रीवुजो की संख्या निकाले है क्या पूछा गया है आपसे कुल त्रीवुजो की संख्या निकाले है इसमें तो देखे एक दो ती चार पाँच छे साथ आठ नो दस दस होगे दोस्तों लेकिन पाँच और छे को मिलाके ग्यारा साथ और आठ को मिलाके बारा नो और दस को मिलाके तेरा और एक पूरा कि तेरा के गाद यहां देखी एक यह वाला कि तने होगए के चोदा के बाद एक हो पूरा पंदा तो फुल त्रीवुज कि इसके अंदर पंदरा त्रिवू जैञेंगे दीर्यापपटि के अंदर कितने त्रिवू जैएंगे दोस्तों पंदरा त्रिवू जैएंगे आपको नजर आ रहा होगर ली आगे देखे और किसे प्रकार आपको प्रकार आप collapsing Director पूछे जा सकते हैं और किस प्रकार से त्रिवुज आपसे पूछे जा सकते हैं यहां देखिए इसमें क्या त्रिवुज आउट करते हैं किया अपको इसमें नम्रों प्रैंगल इकाल मेसे तो देख आए इक ते ढीतमि ही और चार के बाँ इन दोनों से पृट लोडर में क्या थ्योगं आठ संय तो इस दी गई आकर्ति के अंदर कितने जो precipitation है तो इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर किसी स्क्वाय या आयत के अंदर किसी वर्व या आयत के अंदर बनने वाले त्रीबुजों की संख्या चार हुई क्या हुई? चार हुई और जादा भी हो सकती है पाच हो सकती है छे हो सकती है तो बनने वाले कुल त्रीबुजों की संख्या क्या होगी दोस्तों उसकी दुगनी होती है क्या होता है उसकी दुगनी होती है कि अगर आयत या वर्वि के अंदर बनने वाले त्रीवू चार हुए है कम से कम चार होना चाहिए चार या चार से जादा भी हुए तब भी कुल त्रीबू जो कि सिंख्या क्या होती है दुबनी होती है तो आप नोट लगा दें लिकली ये नोट क्या है यदि वर्भिया आयत में बनने वाले त्रीबू चार या चार से जादा हुए तो फुल त्रीबू जो कि संख्या दुबनी होती है I hope आपको समझ में आया हुआ कि जब चार या चार से जादा हो जाए तो फुल त्रीबू जो कि संख्या कितने हो जाएगी दोस्तों दुबनी हो जाएगी जैसे भी एक कोशन करते हैं कि संख्या हो जाएगी जाएगी नाएगी लाएगा जाएगी जब वे एक हुआ है इस दी गए आख्रत्य के अंदर आप जो आक क्या रवा है था देखे ये दक उन्यार क्यां शिर्क किसद निकालेंगे क्योंकन तेन हो ये ओधे हैं कि जा हुए इसमें किस दिन भी छार पांक शे इसमें देखेगा एक, दो, तीर, चार, वाश, छे, तो इसमें चार हैं तो इसमें कितने बनेंगे आठ, इसमें छे हैं तो इसमें कितने बनेंगे बारा, इसमें छे हैं तो इसमें कितने बनेंगे बारा, तो बारा प्लस बारा प्लस आठ, कितने हो जाएंगे, चोभी सर इस तो हो गए उसके बाद देखिएगा दोस्तों 32 तो इसमें बन चुके हैं उसके बाद देखिएगा इस वाले कौने को देखिए यहां से एक तो यह जा रहा और यहां से एक त्रीबुच यह बन रहा है इस वाले कौने से कितने दो वेशे ही से एक यह रहा और एक यह रहा दों से भी बन जाएगे दोस्तों उसके बाद कोई बन रहा है नहीं उसके बाद कोई त्रीबुच अपला नहीं बन रहा है तो 32 में 2 लस दो यह जाने कितने इस दी गई आक्रची के अंदर नम्मर ओफ त्रीबुज जो होंगे कितने होंगे दोस्तों नम्मर ओफ ट्राइंगल होंगे वो कितने होंगे 36 होंगे इस प्रकार से आप दी गई आक्रची के अंदर क्या निकाल सकते हैं त्रीबुज निकाल सकते हैं आगे चलेंगे ये था दोस्तों त्रीबुश गिलना अब अगर आप से वर्ग गिलने के लिए बोला जाए टैट नमबर दो है अपना टैट नमबर दो क्या है वर्ग गिलना वर्ग गिलना यह अपनी आप्रती है क्या है यह आप्रती है इसमें क्या करना है आपको वर्ग फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे सबसे पहले बोक्स को अंक लेदेगे रो कितनी है और कोलम कितनी है जब कोलम वर पंक्ती बरावर हो जब कोलम वर पंक्ती बरावर हो तो कैसे निकालेगे जब कोलम पंक्ती बरावर हो तो आप क्या करेंगे किसी भी एक साइट का ही या तो रों ले लओं या पोलम अंटे दो किसी भी एक साइड के अंको कह एक स्काय करके आप क्या कर देंगे परकार के पंदर करना तो कि सब्सक्राइन यह इंदर अगर मिज्य और आप करकार ठीक है, आगे चलते हैं आगे देखिए इसमें क्या करने हैं दोस्तों, आपको वर्क फैंड आउट करना है, तो सबसे पहली वई, इनको अंक देंगे, अंक दे दिया मैंने, अब यहाँ पर क्या है, जब कोलम वर पंक्ती बराबर नहीं हो तो, कैसे करेंगे, कुछ नहीं कर रहा है, अपने को, सबसे लास्ट वाला अंक देखिए, कोलम का, और पंक्ती का सबसे लास्ट वाला अंक देखिए, कोलम का सबसे लास्ट वाला अंक पंक्ती का सबसे लास्ट वाला अंक, इनको क्या करना है, पीछे से मल्टिप्लाई करते हुए आना है, इनको क्या करना है, पीछे से मल्टिप्लाई करते हुए आना है, और तब तक मल्टिप्लाई करना है, जब तक यह बन से तो इसका फिलाल के यह आंसर क्या होगा 3 into 5 plus 2 into 4 plus और 1 into 3 1 आगया 15 plus 8 plus 3 15 इतने होते हैं अपने पास 23 23 के बाद 3 में एंसर देंगे 26 इस दी गई आकरती के अंदर कितने वर हो जाएंगे 26 बर हो जाएंगे दोस्तों इस दी गई आकरती के अंदर वर्ग find out कर रहे हैं पहले वाली आकरती के अंदर अपने देखा था कि जब पंक्तियों की संख्या इस थंबों की संख्यों के बराबर हो तो वर्ग आपको अगर find out करने हो तो क्या करेंगे अपन सीधा सीधा क्या कर देंगे किसी भी या तो column के numbers का ले लो या पंग्तिय का numbers ले लो उनका square करके add कर दिया जाएगा उसके बाद अगर आपको इस टाइप से कोशन अगर आपसे पुछा जा रहा है जिसमें वर्ग पुछा जा रहा है और number of column number of rows के बराबर नहीं हो तो कैसे find out करेंगे उने को क्या करना है last column वाला digit और last row व square find out कर सकते हैं उसके बाद देखेगा आगे चलते हैं इसमें कि वार्गी के अंदर इस वाली आखरती में कितने वार्ग है इस वाली आखरती के अंदर कितने वार्ग हैं इस वाली के अंदर कितने वार्ग हैं एक पुरा दो तीर चार चार तो वो है एक पुरा बड़ा वाला पांच और एक अंदर वाला छे तो इसके अंदर कितने वार्ग हैं छे वार्ग हैं एक दो तीर चार एक पुरा पांच और एक अंदर पुछा जाए तो देखो वान टू तीर वो एक पुरा फाइफ फाइफ के बाद एक एक शिक्स सैवं एट नाइन के बाद एक पुरा तो कितने हो जाएंगे इसके अंदर इसके अंदर हो जाएंगे तेन वर्ग हैं तो दी गई आप रतर के अंदर वरगा आप इस प्रकार से फाइंड आउट कर सकते हैं इसके बाद नेक्स्ट आगे चलेगा नेक्स्ट आप चलते हैं आयत को गिना अब क्या करेंगे अपन आयत को गिना अब क्या किनेंगे आयत को देखेंगे आयत को देखेंगे आयत को दोस्तों एक बाद इसली एक आयत को गिनते समय वरग भी आयत में अगर आपको इस दी गई इसके चुटि सी आकृती है इसके अंदर आयत करना हो एक दो एक और कुछ नहीं दर आपको इसका सम इधर लिख लेगा है इसका सम इधर लिख लेगा है और जो एक दो तीन चार चार के बाद पाच छे साथ आठ और एक पुरा पुरा इस प्रकार से क्या हो जाएंगे इसमें नो आयत हो जाएंगे यह जिसका बैसिक और डारेक्ट भी मैंने आपको गिन्ना बता दिया कि डारेक्ट कैसे गिन्ना है रो और कोलम के अंगों का योग करके तुन अंगों को आपस में मल्टिप्लाई कर दूआँ तो क्या हो जाएगा आपका टोटल लंबर ओफ आयत आपको मिल जाएंगे अब माल लीजे यह वाले आकरती है एक दू तीन और चार इसमें क्या करना है आपको आयत गिन्ना है तो एक दू तीन चार चार तो गिन्नी चार के बाद एक और दो से मिला के पास दो और दो से मिला के दो और तीन से मिला के छे तीन और चार से मिला के साथ फिर तीन से मिला तो ऐसा गिनने के विजए अब क्या करेंगी सभी अंगों को अंगते सर्ट जोड़ देंगी कितने आयत हो जाएंगी 10 आयत अपने पास हो जाएंगी गया एक और जैसे यह वाला कॉर्शन है इसमें क्या करना है आपको आयत गिनना है तो एक दो तीव चार एक दो तीव अश्र कठैने कीटने दस झाएंगे और एक फूर तो जैनल सता आयत हो जाएंगी इसके ख़रिये आप्रक्त कृम्त याए आंप आयत इस प्रकार से निकाल सके हो उसके बार देखी आयत आपने के लिए अब गिनते हैं अपन घंड घंड कैसे किनेंगे जब आपकी सीड़ी नुवा या इट नुवा आकती हो टाइप नुमर फॉर्द है थर्ड कितम हो गया अब आया है टाइप नुमर फॉर्द है घंड गिनना देखो कैसे घंड गिनेंगे आ कि यह आखरते माड लिए के क्यों क्यों पर क्यों पर क्यूब रखे गए हैं हैं और इस आतले ममा लिए Ann holiness अ दालना है तो क्या करेबिने कुछ करेंगी सीडिया है उपर पहुचने के लिए कितने सीडी लेने पड़ेगे आपको वण ट्री और 4 चार सीडी लेने पड़ेगे तो कुछ नी करना बस इन सीडी को अंख देकर देंकर स्पॉय तर कि आपको, एड कर देना है, 1, 2, 4, 9, 60, 16, 9, 25, 5, तो कितने घण हो जाएंगे? 30 घण हो जाएंगे दोसकों, जब आपकी ये 89 आकरती हो, तो कितने घण हो जाएंगे? अपने 30 घण हो जाएंगे? अब माल लीजिये, कि अगर आपको ऐसी आकरती नहीं दी जाएं, कुछ दूसरी आक्रती देजी आए तो तो किस प्रकाम आप करेंगे उसका भी तरीका वही रहने वाला है गन गिनने में तो कैसे करेंगे गिन रह Birthday करेंगे तोफको वहीं है एक तरीका को खूर में. कि छाहिए आपसे एंड गन चाहिए आक समकूह आत्र और आक्रती और याद अब आगे देखिए कि संकुलमा आकृति अगर आपको दी गई है तो किस प्रकार से आप उसमें निकालेंगे, संकुलमा आकृति आपको बनानी हो किस रया हो दी जो किस आपको आपको से शेज़ आपको दो किस आपको बनानी हो किस रीज़े म Key Sp Thor bisschen आपको किस दीज़े आपको दो किस दीज़े त लक बनानी हो किस प्रकार सेने के त départ कि अभी मौल दिए धुन के उपर धन रखे गए हैं यह तो सबसे पहले आपको क्या करना है इनको नमरिंग देनी हैं कि अधर से वीजिए लॉपर से देदीजिए वन टू यह अब उड़ा नमरिंग कीजिए वन प्टू टू ट्री और फोर इसके बाद आपको इनको मल्टिट्राइ करते वहां रहा है 1 इंटु 4, 2 इंटु 3, 3 इंटु 2, 4 इंटु 4, 6, 6 और 4 और इनको क्या कर देना है? आपको 8 कर देना है क्या कर देना है तो अभी फिलाल जो घन होंगी इसमें कितने घन होंगी बीस घन होंगी तो ये एक तरीका है घन पूछे जाने का आगे देखिएगा कोशन आप इसका स्क्रीन सोड ले सकते हैं चाहें तो कोशनों करते हैं ये कोशनों करते हैं इसमें करते हैं तो फ्सक्रीड़ देजिए करते हैं ये तो झाल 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 यह बन गए अपना एक 3D छीलर क्या बन गया एक 3D छीलर बन गया इसको देखेगा झाल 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 इसके अंदर क्या करेंगे अपन, टोटल अमर उफ क्यूब करेंगे, देखा, आपको दिख रहे होंगे, एक क्यूब क्यूब पर दो, एक क्यूब की नीचे, दो क्यूब, दो क्यूब की नीचे, तीन क्यूब, तीन क्यूब की नीचे, चार और चार की नीचे, पांच इनके अंदर आपको क्या करना है तो करने का तरीका वही 12345 सबको अंक दिये इदर से अब उल्टा अंक देंगे 12345 पांच पिरामीड है एक तरे के से पिरामीड है पिरामीड के दिने है तो वही क्या करेंगे इनके आमने सामने जो उनके हैं उनको आपको मुल्टिक्लाइब रहेंगे 1 x 5, 2 x 4, 3 x 4, 2 x 4, 3 x 3, 4 x 2, और 5 x 1 और इनको मुल्टिक्लाइब करके ये 4 और सबको 8 तर देंगे 8 र 5 13, 13, 13 और 13 कितने होगे अपने 26, 26 में 9S कर देंगी कितने होजाएगे आपने 35, कितने होजाएगे दोस्तों? तो यह था अपना counting of figure chapter इस से इस टाइप के question आप से पूछे जाते हैं I hope यह class आपको अच्छे से समय में आये होगी और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज आप यूटूब चैनल पर जाकर डिजए से स्कोटा एक को सर्च कीजिए और उस चैनल को subscribe और class को like and share जिरूर कीजिए दोस्तो यह class बहुत ही helpful रहने वाली है आपके point of view exam से exam के point of view से यह class बहुत ही helpful रहने वाली है तो basic मैंने जो इसकी त्योरिती वो cover कर वाई है आप इसका screen suit ले सकते हैं और दोस्तो आगर आप अपनी तयारी को और मजबुत और बहतर बनाना चाते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा आपको टेस्ट बन सब्सक्राइब करना होगा और यह जो मिलने वाला है आपको मात्र और मात्र नाइट का इंट रूपीज में मिलने वाला है और इसकी जो वैदिता है दोस्तो एक साल की रहने वाली है तो आई होप आगी class पसंद आई होगी मिलते हैं next वाली class में तब तक कि लिए सियो आई